बन जाओ किताबों की पुजारी कि पूरी सिलेबस हो जाए तेरे लिए प्यारी। जिस दिन क्वेश्चंस के साथ दिखाने लगोगे मदारी, उसी दिन हो जाएगी तेरी नौकरी सरकारी। गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। आशा करते हैं आप सभी खा पी कर मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे, अपने अपने पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो बहुत से बच्चों का ये मैसेजेज है कि सर कोर्स तो ज्वाइन कर लिए हैं एप्लीकेशन पे, लेकिन सर दिख नहीं रहे हैं। तो भाई अपनी जो क्लासेस है रेगुलर तरीका से मंडे को स्टार्ट होगी, तब तक हम सोचे एक वीडियो बनाकर डाल देते हैं जिसमें हम लोग जिक्र कर रहे होंगे मैथमेटिक्स के पूरे सिलेबस पे कैसे हम मैथमेटिक्स पढ़ाएंगे, कैसे कवर कराएंगे, कितने दिनों में कराएंगे। तो अगर आप इस बैच को ज्वाइन कर लिए हो तो आप बिल्कुल ही सही जगह पर आए हो, क्योंकि इस बैच का नाम ही है complete maths foundation batch, zero से हीरो लेवल। इंडिया का आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हो और मैथमेटिक्स आपको परेशान करती हो और उस एग्जामिनेशंस में मैथमेटिक्स एग्जिस्ट करती हो, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बैच का ही नाम है जीरो से हीरो लेवल। आप मैथमेटिक्स में बिल्कुल ही जीरो हो, बस केवल और केवल आपके पास बेसिक कैलकुलेशन होना चाहिए और 25 तक टेबल आनी चाहिए। बेसिक कैलकुलेशन में भी बस वही जोड़ घटाव गुणा भाग, बाद बाकी तो technique and tips and tricks हम आपको देंगे ही बैच के दरमियान। इतने चीज़ों पे आपकी पकड़ है तो आपको सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम आपको जीरो से हीरो बनाएंगे। इस बैच का ड्यूरेशन लगभग 5 से 6 मंथ होगा। हमारी क्लासेस कैसे चलेगी, हमारे पढ़ाने का स्टाइल क्या होगा, अगर हम संक्षिप्त में बोले तो किसी भी चैप्टर को जब हम लोग स्टार्ट कर रहे होंगे तो सबसे पहले उस चैप्टर का हम लोग बेसिक थ्योरी देखेंगे, भर भर के हम आपको थ्योरी पढ़ाएंगे, जो कि थ्योरी नाम मार्केट से गायब है। हम अधिकांशतः शिक्षक को देखते हैं कि आते हैं, जिस भी चैप्टर को स्टार्ट करना होता है बिना थ्योरी बताए ही भिड़ जाते हैं क्वेश्चन पे, क्वेश्चन के प्रैक्टिस पे लग जाते हैं। लेकिन मेरे भाई कल को यदि एग्जाम में किसी अलग टाइप का क्वेश्चन पूछ दे तो यदि आप थ्योरी पढ़े रहिएगा डीप में किसी भी चैप्टर का, तो उस क्वेश्चन को आप खुद से कवर कर सकते हैं। इसलिए थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी चैप्टर के लिए। थ्योरी को साथ में लेकर चलने में थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन उससे क्या, हम आपके लिए 2 घंटा एक्स्ट्रा ही हर चैप्टर में मेहनत करेंगे, लेकिन हम आपको थ्योरी भर भर के पढ़ाएंगे। थ्योरी खत्म होने के बाद क्वेश्चन का कैलकुलेशन हम आपको सबसे पहले बेसिक से करा रहे होंगे, उसके बाद टेक्निकली कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ये तरीका बता रहे होंगे। बिल्कुल हमारा असाइनमेंट जीरो लेवल से हीरो लेवल तक का होगा, मतलब, अ, लेवल जो होगा असाइनमेंट का धीरे धीरे इंक्रीज करेगा। शुरू में हम छोटे छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, ऐसे ही आगे बढ़ते हुए लेवल स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहा होगा। ये चीज़ें हर एक चैप्टर में होगी। और यदि हम बात करें मैथमेटिक्स के सिलेबस पे, तो आपको पता ही होगा कि मैथमेटिक्स एक बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट होती है। नॉर्मली आप जानते हैं मैथमेटिक्स में अर्थमेटिक नंबर सिस्टम एडवांस और डाटा इंटरप्रिटेशन, लेकिन अगर हम आपको पूरे डिटेल में बताएं तो पूरे मैथमेटिक्स को जीरो से हीरो लेवल तक कवर करने के लिए टोटल आपको 46 चैप्टर पढ़ना होगा, और हम आपको पढ़ाएंगे भी टोटल 46 चैप्टर। जैसे जब हम लोग अर्थमेटिक स्टार्ट करेंगे तो अर्थमेटिक में टोटल 16 चैप्टर आती है, जैसे ratio and proportion, partnership, percentage, simple interest, compound interest, instalment, profit and loss, discount, average, time and work, pipe and cistern, time speed and distance, problem on train, फिर हो जाएगा आपका boat and stream, race and game, mixture and alligation last का चैप्टर। फिर जब हम लोग एडवांस मैथ पढ़ रहे होंगे तो इसमें भी लगभग पंद्रह चैप्टर होती है। वैसे तो देखा जाए तो एडवांस पाँच सेशन का होता है, अलजेब्रा, ट्रिगोनोमेट्री, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। लेकिन जब हम लोग अलजेब्रा पढ़ रहे होंगे तो चार चीज़ें देखेंगे, algebra, polynomial, quadratic equation and cubic equation. ऐसे ही जब हम लोग ट्रिगोनोमेट्री को पढ़ेंगे तो वहाँ पे trigonometry, maximum, minimum and height and distance, यहाँ पे तीन सेशन हो गया। फिर जब हम लोग ज्योमेट्री पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पे स्टार्ट करेंगे लाइंस एंड एंगल से, फिर ट्रायंगल, सर्किल, क्वाड्रिलेटरल, पॉलीगन, मतलब यहाँ पे पांच भाग हो गया। फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हम लोग कवर करेंगे। आफ्टर that data interpretation, ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर होता है जिसमें पूरे अर्थमेटिक का निचोड़ चाहिए होता है। अगर पूरे अर्थमेटिक आपका कवर है तभी आप डाटा इंटरप्रिटेशन का क्वेश्चन कर पाएंगे। ऐसे ही यदि हम नंबर सिस्टम पे बात करें तो नंबर सिस्टम भी लगभग टोटल पंद्रह चैप्टर से मिलकर बनी होती है। नॉर्मली देखते हैं मार्केट में नंबर सिस्टम को सात से आठ ही चैप्टर में लोग कंप्लीट करा देते हैं, लेकिन मेरे भाई हम आपको ये दावा कर रहे हैं कि इंडिया के आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब का तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए आप निफिक्र रहिए, क्योंकि नंबर सिस्टम में कुछ ऐसा चैप्टर होता है कि किस, किसी एग्जामिनेशंस के लिए उसे नेगलेक्ट करना होता है, वो यूजलेस होता है, और कुछ ऐसा चैप्टर उसके लिए इंपॉर्टेंट होता है। मतलब कुछ एग्जाम में कुछ चैप्टर इंपॉर्टेंट होगा, कुछ चैप्टर यूजलेस होगा, कुछ एग्जामिनेशंस में कुछ चैप्टर इंपॉर्टेंट होगा, कुछ चैप्टर यूजलेस होगा। तो अब यूजलेस और इंपॉर्टेंट को देखते हुए हम लोग टोटल चैप्टर को ही पढ़ लेंगे, क्योंकि ऐसा थोड़ी है कि आप रेलवे का फॉर्म डालते हैं तो ssc का फॉर्म नहीं डालिएगा और ssc का फॉर्म डालते हैं तो सीडीएस का फॉर्म नहीं डालिएगा। आप तो पूरे एग्जामिनेशंस को देखते हुए इस बैच को ज्वाइन किए होंगे, इसलिए हम लोग नंबर सिस्टम में भी टोटल पंद्रह चैप्टर पढ़ेंगे। स्टार्ट करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर से, फिर place value and face value, recurring and bar, नए binary number, divisibility rule, list of zero, unit digit, factors and multiple, remainder theorem, square root and cube root, square and cube, वैसे ही fraction, surds and indices, simplification, series और ये एलसीएम एचसीएफ। ये टोटल पंद्रह चैप्टर हो जाएगा हमारा नंबर सिस्टम का, यानी ओवरऑल पूरे मैथमेटिक्स में 46 चैप्टर हो जाएगा। इन 46 चैप्टर को कंप्लीट कराने के बाद जब 5 से लगभग पाँच महीने में इन सभी चैप्टर को हम कंप्लीट करा देंगे, टोटल छियालीस चैप्टर को, सभी चैप्टर को कंप्लीट कराने के बाद, पूरे कोर्स कंप्लीट कराने के बाद हम 400 से 500 क्वेश्चन पे आपको प्रैक्टिस करा रहे होंगे और वहाँ पे हम ये सिखा रहे होंगे कि कैसे हम मैथमेटिक्स को क्वेश्चन को करते हुए थोड़ा समय बचाएं और उस समय को हम किसी अदर सब्जेक्ट पे अप्लाई कर सके। मतलब ओवरऑल यदि हम आसान भाषा में बोले तो उन 400 से लेकर 500 क्वेश्चन पे हम आपको टिप्स एंड ट्रिक्स सिखा रहे होंगे, मैथमेटिक्स के क्वेश्चन को करने का टेक्निक बता रहे होंगे, मिनिमम समय में कैसे करे क्वेश्चन को, कैलकुलेशन कैसे फास्ट करे, कैलकुलेशन का कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स देंगे, बाई ऑप्शन से क्वेश्चन पे कैसे अटैक करें, यूनिट डिजिट से क्वेश्चन पे कैसे अटैक करें, डिजिटल सम का कैसे यूज करें क्वेश्चन के कैलकुलेशन पे। तो सिलेबस खत्म हो जाने के बाद हम 400 से लेकर 500 क्वेश्चन पे ये सभी चीज़ें आपको बता रहे होंगे। तो इसके लिए आपको निश्चिंत रहना है। आप यदि कोर्स परचेज कर लिए हैं तो प्रयास कीजिएगा लाइव क्लास में ही पढ़ने का, क्योंकि अगर लाइव क्लास में आप पढ़ रहे होंगे तो आपका हम डाउट भी क्लियर करा देंगे। वैसे तो लाइव क्लास होने के बाद वीडियो एप्लीकेशन पर रहेगा ही, लेकिन यदि आप लाइव क्लास नहीं करते हैं तो बहुत सारी वीडियो पेंडिंग में हो जाती है, और जब एक बार सात से आठ वीडियो पेंडिंग में होगी तो ऐसे ही आपका पेंडिंग में चलता हुआ चला जाएगा। बात को समझ रहे हैं ना? वैसे एप्लीकेशन पे रहेगा, आपका वैलिडिटी वन ईयर का रहेगा, लेकिन मेरे भाई इस चीज़ को आप समझिए, अगर आप लाइव क्लास नहीं कीजिएगा तो वीडियो बहुत सारी पेंडिंग में हो जाएगी, और पेंडिंग में वीडियो नहीं रखना है। इसका सबसे बेस्ट तरीका है, अगर आप पेंडिंग वीडियो से बचना चाहते हैं तो लाइव क्लास को ज्वाइन कीजिए। पाँच से छः महीने में हम आपको विदा भी कर देंगे और उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर हमें मिठाई खिलाएं। तो आपका रेगुलर क्लासेस स्टार्ट होगी मंडे से। मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेस में। Thank you for watching and all the best. Good night.